Welcome back to the Bioversity. हमने एक वीडियो सीरीज लॉन्च किया है जिसमें से समय समय पर हम आपको बताते रहेंगे कि कितने ग्रांट और फेलोशिप हैं, कौन-कौन से फेलोशिप आ रहे हैं, किसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और रिसर्च पर्पस के लिए कितने ऐसे एजेंसीज हैं जो आपके रिसर्च को फंडिंग कर सकते हैं। तो इस सीरीज का नाम है grant and fellowship funding for your education and research. अगर आपके पास ऐसी कोई जानकारी है किसी फेलोशिप के बारे में, किसी ग्रांट के बारे में जो एजुकेशन और रिसर्च में फंडिंग करता है, बच्चों की मदद कर सकता है, स्टूडेंट को हेल्प हो सकता है, तो आप हमें ज़रूर लिखिए। Bioversity I L S at the rate of Gmail dot com पर आप शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर लिखिए, हम आपकी बात यहाँ से शेयर करेंगे। क्योंकि हम सब जानते हैं एजुकेशन रिसर्च मीन्स कोलाबोरेशन, साथ में मिलके ही ये चीज़ संभव है। तो हम सब शेयर कर सकते हैं। आपके पास भी अगर कोई स्पेसिफिक जानकारी है तो हम तक शेयर करें, हम आपकी बात को यहाँ से शेयर करेंगे। आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं funding opportunity for PhD student and post doc in India. ये वो फेलोशिप है जब आप इंडिया में पीएचडी परस्यू करते हैं, यानी कि नेशनल PhD Fellowship इसको हम लोग कह सकते हैं। कितने तरह के हैं? तकरीबन ग्यारह तरह के ऐसे फेलोशिप हैं, जैसे कि जेआरएफ है जो सीएसआईआर देता है, ये वेल नोन है, हम सब इसके बारे में जानते हैं। जेआरएफ है जो यूजीसी देती है, जेआरएफ है जो डीबीटी देती है, जेआरएफ है जो आईसीएमआर देती है, जेआरएफ है जो कि एग्रीकल्चर के लिए एआई ट्रिपल ई और एएसआरबी देती है। डीएसटी के लिए तीन फेलोशिप हैं, inspire fellowship programme by the DST, women scientist scheme A DST, women scientist scheme B DST, ये तीनों डीएसटी के द्वारा दिए जाते हैं। इसके अलावा जेआरएफ जो होता है वो लेडी टाटा मेमोरियल ट्रस्ट भी देती है और टीआईएफआर के थ्रू ग्रेजुएट स्कूल एडमिशन के तौर पर टाटा का ही एक ये है, टीआईएफआर ही है, ये भी आपको फेलोशिप प्रोवाइड करती है। और सबसे लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं जो गेट और एक्सेल बीटी है, यहाँ से भी होता है। आज हम लोग डिटेल में चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि हमने डिटेल में चर्चा का एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप अगर डिटेल इन सब के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो के थ्रू जान सकते हैं। आज हम लोग बस बता रहे हैं, लिस्ट कर रहे हैं कि ऐसे कितने फेलोशिप हैं जो आपको यहाँ से मिल सकते हैं, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप नेशनल तौर पर पीएचडी कर रहे हैं। अगर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं पीएचडी के तो T W A S N R F doctoral programme होता है, research grant doctoral programme D A A D, research grant by nationality supervise doctoral degree total D A A D. ये तीन ऐसे फेलोशिप हैं जो इंटरनेशनल स्टूडेंट को मिलता है, जो कोलैबोरेशन से पीएचडी कर रहे हैं, जो इंटरनेशनल पीएचडी फेलो हैं।
अब हम लोग बात करेंगे पोस्ट डॉक के लिए। अगर नेशनल तौर पर आप काम कर रहे हैं, अगर आप इंडिया में काम कर रहे हैं, तो तकरीबन 16 तरह के फेलोशिप हैं जिसको Post Doc Fellowship कहते हैं और उससे आपको रिसर्च का ग्रांट मिल सकता है। जैसे रिसर्च एसोसिएटशिप प्रोग्राम जो कि डीबीटी के द्वारा होता है, national post doctoral fellowship SERB के द्वारा होता है, doctor D S Kothari post doctoral fellowship जो कि बायोलॉजिकल साइंस में यूजीसी देती है, early career fellowship DBT Wellcome Trust India Alliance देती है। इसमें दो तरह के होते हैं, एक बेसिक बायोमेडिकल रिसर्च के लिए होता है और दूसरा clinical and public health research के लिए फेलोशिप होता है। पांचवा क्या है, फेलोशिप प्रोग्राम डीएचआर प्रोग्राम होता है, fellowship programme for young scientist और fellowship programme for women scientist, ये दो तरह का जो कि डीएचआर होता है। Hargobind Khorana innovative young biotechnological award जो कि डीबीटी देती है, Nehru science post doctoral research fellowship CSIR देती है और inspire faculty fellowship science scheme जो कि डीएसटी देती है। ये आठ तरह के फेलोशिप अभी हमने लिस्ट किया है, सोलह हैं टोटल फेलोशिप। अब हम लोग थोड़ा सा डीएचआर की बात करें तो हमने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, अभी भी चल रहा है, write and publish research article. इसमें जो हमारे सर हैं जो इनको कोऑर्डिनेट करते हैं, जो कोर्स कोऑर्डिनेटर हैं डॉक्टर बीर सर, वो डीएचआर यंग साइंटिस्ट आईसीएमआर में और वो आईआईटी बीएचयू से PhD किए हैं, तो उन्होंने डीएचआर यंग साइंटिस्ट का फेलोशिप अभी पाया हुआ है और हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो कि लीड करते हैं इस रिसर्च को, जिनका 25 से ज़्यादा पब्लिकेशन है अभी तक में। अगर इस फेलोशिप के बारे में और आपको जानना है, आप हमें मेल कर सकते हैं bioversity I L S at the rate of Gmail dot com पे, या हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पे आप। इस प्रोग्राम को लॉन्च करने का कारण ये था कि ज़्यादातर केस में हम जो बीएससी में हैं या एमएससी में हैं, हम यह नहीं समझते हैं या नहीं सोचते हैं कि हम भी एक रिसर्च आर्टिकल या एक रिव्यू आर्टिकल या एक बुक चैप्टर या कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं, उसको पब्लिश कर सकते हैं। ज़्यादातर हम यह मानते हैं कि जब हम PhD करते हैं तभी हम रिव्यू आर्टिकल लिखते हैं या तभी हम रिसर्च आर्टिकल पब्लिश करते हैं, यानी कि पब्लिशिंग और राइटिंग का काम जो है हम लोग एमएससी के बाद PhD में करते हैं, जो कि सत्य नहीं है। अगर आप बीएससी में हैं, अगर आप एमएससी में हैं, फिर भी आप अपना आर्टिकल लिख सकते हैं जिसमें आपका एक्सपर्टीज है, आप उसके बारे में लिख सकते हैं, अच्छे से रिव्यू कर सकते हैं, रिव्यू आर्टिकल लिख सकते हैं, या अगर आपके पास अच्छा लैब है तो आप एमएससी में भी रिसर्च आर्टिकल पब्लिश कर सकते हैं। इसीलिए हमने ये कोर्स लॉन्च किया था, जिस कोर्स का नाम था साइंटिफिक राइटिंग एंड पब्लिशिंग, जिनको लीड करते हैं हमारे डॉक्टर बीर सर, जो कि डीएचआर साइंटिस्ट हैं आईसीएमआर में।
अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट नाइन्थ वन पे, रिसर्च एसोसिएटशिप CSIR देती है, रिसर्च एसोसिएटशिप ICMR भी देती है, बायो केयर DBT के द्वारा मिलता है, वोमेन साइंटिस्ट स्कीम DST भी देती है ए और वोमेन साइंटिस्ट स्कीम बी DST देती है, Roman post doc programme IISc देती है, campus fellow programme NCBS TIFR देती है, एंड ब्रैनकोविच फेलोशिप जो कि सोसाइटी इन साइंस। ये 16 तरह के Post Doc Fellowship हैं जो कि इंडिया में नेशनल लेवल के जो पोस्ट डॉक कर रहे हैं उनके लिए है। इंटरनेशनल के लिए भी है। इंटरनेशनल के लिए 6 तरह के Post Doc Fellowship हैं, जैसे post doctoral fellowship EMBO, post doctoral fellowship HFSP, Newton international fellowship programme, Humboldt research fellowship, Marie Sklodowska Curie action individual fellowship, post doctoral intramural research training award NIH के द्वारा दिया जाता है। ये इंटरनेशनल पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप है। अगर हम लोग JRF की बात करें तो मोर और लेस जो उसका क्वालिफिकेशन होता है वो ये होता है कि आपका मिनिमम sixty, fifty five to sixty percent marks होना चाहिए मास्टर में अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, और कुछ कैटेगराइज जो छूट होते हैं वो 50 टू 55% SC ST के लिए, और जो डिफरेंटली एबल होते हैं उनके लिए भी। और अगर एज लिमिट की बात करें तो नॉर्मल 28 ईयर होता है जनरल स्टूडेंट के लिए, और EWS के लिए रिलैक्स होता है 5 साल के लिए। उसी तरह से SC ST या वोमेन कैंडिडेट के लिए 3 साल के लिए रिलैक्सेशन होता है, और OBC के लिए भी 3 साल का रिलैक्सेशन होता है। PhD स्टूडेंट के लिए जो फेलोशिप होता है, जो PhD Fellowship होते हैं जो कि JRF होता है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, उसके लिए जो मोर और लेस क्वालिफिकेशन होता है 55 टू 60% मार्क्स मास्टर में होना चाहिए। अब कुछ रिलैक्सेशन होता है कैटेगरी वाइज, और अगर एज की बात करें तो 28 एज होना चाहिए और जनरल और EWS के लिए, और कुछ रिलैक्सेशन होता है 5 साल का, वो कैटेगरी के लिए होता है। Thank you so much for watching this video. मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Bioversity. अगर ऐसा लगता है कि कोई फेलोशिप छूट गया है या कोई ग्रांट या फंड जो आप जानते हो और शेयर करना चाहते हो हमारे साथ, तो हमें आप मेल कर सकते हैं bioversity I L S I at the rate of Gmail dot com पर। हम यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे उसको शेयर करेंगे। और बस आप सपोर्ट करते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। समय समय पर हम आपके लिए लाते रहेंगे कितने ग्रांट हैं, कितने फेलोशिप हैं, कौन से ओपन हुए हैं, किनका अप्लाई अभी कर सकते हैं, किनके लिए आप, ये सब आपको यहाँ पे जानकारी मिलती रहेगी। तो आप जुड़े रहिए हमसे। Thank you so much for watching this video. मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Bioversity.